नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका IVTV पर मैं आपकी होस्ट और दोस्त बीना सिंग जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 25 जुलाई को World IVF Day मनाया जाता है ऐसे में इस विशेज दिन पर बात करने के लिए हमारे साथ है Seats of Inosis पटना सेंटर की IVF और Fertility Specialist Dr. Vandana Mishra सबसे पहने तो स्वागत है मैं आपका हमारे चैनल पर और हार्टिक सुबकामनाया IVF World Day मनाया Thank you so much मैं ये बताईए कि IVF है क्या क्योंकि आज इस जमाने में जीते वे भी कई सारे confusion लोगों के दिमाग में है कि IVF क्या होता है तो IVF का मतलब होता है In Vitro Fertilization तो अगर शरीर में किसी भी कारण वश भूण नहीं बन पा रहा है या pregnancy नहीं हो पा रही है तो हम लोग एक controlled manner में laboratory के अंदर में भूण को बनाते हैं और उसी बने हुए भूण को uterus के अंदर डाला जाता है तो ये एक तरह से controlled environment में होता है और किन लोगों के इसकी जरुवत पड़ती है मान लीजे कि किसी महिला के दोनों tubes blocked हैं या खराब हैं या अगर सही समय पे अंडे नहीं बन पाते हैं या नहीं food पाते हैं या पुरुशों में कोई problem है शुक्राणू कमजोर है या निल शुक्राणू है या हमें वो शुक्राणू सरजरी के द्वारा मिले हैं तो ऐसे लोगों में भुण अपने आप शरीर में नहीं बन पाता है और उसे हम लाब में बनाके फिर भुण को uterus के अंदर या गर्भू के अंदर डालते हैं इस पदती को in vitro fertilization कहा जाता है चुक्कि World IVF Day है तो सबसे पहले ये जानना जरूरी है दर्शकों को ये बताना जरूरी है कि World IVF Day क्यों मनाया जाता है और इसकी शुरुवात कब से हुई है दिवस को मनाने की तो World IVF Day 25 जुलाई को मनाया जाता है क्योंकि इसे दिन विश्व का सबसे पहला जो IVF बेबी था जो थी लुई ब्राउन उनका जन हुआ था और उनका जन जुलाई में हुआ था और इंडिया के फर्स्ट IVF बेबी का जन भी 1978 में ही हुआ था वो ऑक्टोबर में हुआ था और उनका नाम है दुर्गा तो इसको ही ओनर करते हुए 25 जुलाई को World IVF Day की रूप में मनाया जाता है पूरे विश्व में डॉक्टर ये बताए हमें की World IVF Day मना रहे हैं लोग आज कल ऐसे में कई सारे ऐसे कपल हैं जो इन दिनों माबाप नहीं बन पा रहे हैं और काफी परिशान रहते हैं तो जरा सार दर्सकों को ये बताने की कोशिस कर रहे हैं हम की IVF के थ्रू कैसे लोग अब जल्दी मम्मी पापा बन जा रहे हैं और क्या प्रोसेस इस पे क्या कुछ खर चाता हैं कई सारे ऐसे कपल हैं जो आज माबाप तो बनना चाहते हैं लेकिन किसी ना किसी वस वो नही बन पा रहे हैं जी तो जो incidence है infertility का या बांच बन का जो incidence है वो बढ़ रहा है और अभी जो हमारे studies बता रहे हैं वो बता रहे हैं कि कहीं ना कहीं as high as 25% of the couples may have problems of infertility उनको या तो गर्व नहीं ठहर रहा है या बार बार उनका गर्व पात या miscarriages हो रहे हैं तो ऐसे cases में ऐसे conditions में और अगर कोई genetic problem है उनकी family में या पहले की pregnancy में पहले बच्चे में या आपस में कुछ problem है तो उन लोगों को IVF की अवशक्ता पढ़ सकती ह है और IVF का incidence इसलिए भी बढ़ रहा है क्योंकि अभी lifestyle के changes बहुत सारे हो गए हैं और career driven हो गई है महिलाएं भी तो वो शादी को भी postpone करती है चाइल्ड बेरिंग का age भी बढ़ रहा है और stress दोनों महिलाओं में भी और पूरुशों में भी बढ़ गया है जिस वज़े से IV पे भी ये खर्च लगभग एक लाग से लेके डेर लाग तक में हो जाता है खर्च का सवाल इसलिए था क्योंकि लोग IVF के नाम पर ही सोचते हैं कि बहुत महंगया इलाज हो सकता है और शायर जो लोग effort भी कर सकते हैं वो भी पीछे हर जाते हैं जी जी तो वही मैं बताना चाहरे हैं कि अभी जो हम अब IVF कर रहे हैं स्पेशली जो मैं Seeds of Innocence पठना में हमारा जो IVF होता है एक नया हम लोगों ने IVF स्टार्ट किया है जिसको कहते है IVF प्लस जिससे माता-पिता बनना और भी आसान हो गया है इसमें हम अपने कपल्स को ये सुविदा दे रहे हैं कि ना तो सिर्फ हम भुण बनाके डिरेक्ली उसे बिना चेक किये वे नहीं ट्रांसफर करते हैं भुण का जनेटिक टेस्टिंग किया जा रहा है जिसमें क्या होता है कि जो भुण हम बनाते हैं उसमें से कुछ एक सेल्स को लेके उनको लाब में दुबारा चेक किया जाता जो भृण सारे जेनेटिक प्रॉब्लम से फ्री होते हैं, उन्ही को प्रत्यारोपन उनकी का ट्रांसफर किया जाता है यूट्रस के अंदर, जिससे कि जहां नॉर्मल IVF का सक्सेस रेट कहीं 40-45% होता है, हम जब ये IVF प्लस की पधती को अपनाते हैं, तो हमारे सक्सेस रेट दॉक्टर ये बताईए कि Sits of Innocence या इस अस्पताल की खासियत क्या कुछ है? उनके लिए वो सुविधाएं भी उपलब्ध हैं, जिनको IVF या उससे भी advanced XC treatment या pre-implantation genetic testing की फैसिलिटी की जरूरत है, तो simple से लेके most advanced techniques तक आपको एक छट के नीचे मिल जाता है, मरीज को कहीं भी बाहर किसी भी इलाज के लिए या प्रोसीजर के लिए बाहर नहीं जान उसी यहाँ पर उपलब्ध होती है तो इसमें संकोच करने की जरूरत नहीं है और नहीं कुछ शर्म करने की जरूरत है, अगर आपके शरीर में कोई भी अंग में problem होता है, तो आप उसके respective doctor के पास जाते हो, इसी तरह से यदी संतान रखने होने में problem है, तो आप एक gynecologist और infertility specialist के पास आओगे, और अब जो सीख है, बहुत ही आसानी से आपको मिल जाता है, दूसरा है कि ये बहुत ही safe भी होता है, और इसका success rate भी अब पहले की मताबिक काफी high हो गया है, तो संकोच करने या डरने और घबराने की बिलकुल भी जरूरत नहीं है, आपने संकोच होकर हमारे पास आईए, अगर आपक डॉक्चर आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमसे चुड़ने के लिए और इतनी अच्छी जानकारी शेयर होती है, तो अब आपके होस्ट और दोस्त किसी अगले सीरीज में आपके साथ मिलेंगी किछ ऐसी ही जानकारियों के साथ, तब तक हमें और हमारे टीम को दीजिए इजाजत नमस्कार